Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Landslides के बारे में। Landslides के बारे में क्यों पढ़ेंगे? तो देखो, पिछले वीडियो में मैंने आपको मास मूवमेंट्स के बारे में बताया और उससे पहले क्या बताया, अगर हम समझें, ब्रॉड हेडिंग समझें तो हम अलग-अलग डिन्यूडेशनल प्रोसेसेस को पढ़ते हैं। मतलब आप जब देखते हो कि हाँ एक्सोजेनिक फोर्सेस काम करती है तो अलग-अलग तरह से सरफेस पे बदलाव आता है। उस बदलाव में जैसे एक Weathering एक इंपॉर्टेंट डिन्यूडेशनल प्रोसेस है जिसे हमने आपको पढ़ाया समझाया। Weathering के बाद में अगली इंपॉर्टेंट चीज जैसे आप देखते हो तो क्या है, Weathering के बाद में अगली इंपॉर्टेंट चीज मास मूवमेंट्स होती है कि लार्ज अमाउंट में रॉक डेब्रीज वगैरह जब एक जगह से दूसरी जगह मूव कर जाती है। अब अगर आप यहां पे समझें तो जो मास मूवमेंट है उसका एक एग्जाम्पल क्या दिया है आपको, उस मास मूवमेंट का एक एग्जाम्पल दिया है Landslides. Landslides क्या होती है, कैसे मूव करती है, ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। अब देखो लैंडस्लाइड क्या होती है तो आप सिक्स्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि हाँ सर लैंड जब स्लाइड कर जाती है लैंडस्लाइड हो गया, लेकिन उसके अलावा भी इसमें और डायमेंशन है। अब Class 11th में जब आप पढ़ेंगे तो आपको लैंडस्लाइड को देखना है कि हाँ कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं या फिर लैंडस्लाइड के अलग-अलग तरीके क्या होते हैं, जिससे जैसे एक रॉक का गिरना भी लैंडस्लाइड का पार्ट होता है और वो रॉक के साथ पूरी बेडरॉक का खिसक जाना भी लैंडस्लाइड होता है। तो थोड़ा डिटेल में पढ़ने वाले हो आप। लास्ट में एक इंटरेस्टिंग चीज है इस वीडियो में हम क्या देखेंगे, लैंडस्लाइड हिमालयाज में भी आती है, हिमालयन रीजन में भी आती है, लैंडस्लाइड वेस्टर्न घाट वाले रीजन में भी आती है। दोनों जगह अलग-अलग फैक्टर्स हैं, लेकिन फिर भी लैंडस्लाइड कैसे आती है, कंडीशंस अलग है, फिर भी लैंडस्लाइड कैसे आती है, सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। स्टार्ट करते हैं। देखो तो a landslide is the movement of mass of rock, earth और डेब्रीज डाउन अ स्लोप। एक आप जैसे देखते हैं एक माउंटेन है, स्लोप है, ठीक है, यहाँ पे आप बैठोगे गोल हो अगर आप तो लुढ़कते लुढ़कते नीचे भी आ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्लोप रहता है ना, इस स्लोप पे अगर मान लो किसी प्रकार की रॉक्स हैं, किसी प्रकार की डेब्रीज है, या फिर ये पूरा का पूरा अर्थ जो है, पूरा का पूरा लैंडमास जो है, वो जब डाउन स्लोप मूव कर जाता है, डाउनवर्ड स्लिप कर जाता है, स्लाइड कर जाता है, उसे लैंडस्लाइड कहते हैं। सिंपल एक लाइन में आपको डेफिनेशन याद रखना है, landslide is the movement of mass of rock, earth और डेब्रीज डाउन अ स्लोप, ठीक है, स्लोप के रास्ते जब नीचे फिसल जाती है चीजें, तो क्लियर हुआ। अब देखो मास ऑफ रॉक जो है, ये चीज समझ लेना, मास ऑफ रॉक जो है, मास ऑफ रॉक, अर्थ और डेब्रीज जो है, ये जो वर्ड है, इस वर्ड को अच्छे से समझ लेना। ये इसका साइज शेप जो होता है ना, the size shape of the detached mass, जो भी मास नीचे मूव करेगा ना वो, मतलब आप देखो एक तो क्या है कि छोटे छोटे कण जो है, अब दिखती बात है स्लोप इतना है, पत्थर छोटा था तो गुड़कते गुड़कते नीचे आ जाएगा वो, ठीक है, नीचे स्लाइड कर जाएगा। लेकिन कभी-कभी हम क्या देखते हैं कि बड़े-बड़े, अब जैसे यहां देखो ना, यहाँ पूरे के पूरे बड़ी-बड़ी चट्टाने जो हो सकता है एक इंसान कभी धक्का ही ना पाए, वो पूरी एक साथ नीचे आ गई। कौन लेके आया? बच्चे मन में हाथ ऊपर करेंगे ऐसे क्या कि सर ग्रेविटी लेके आई है। लेकिन उसके अलावा भी फैक्टर्स, जैसे मैंने बताया ग्रेविटी प्राइमरी फैक्टर है, सेकेंडरी फैक्टर्स में जैसे क्या हो सकता है कि वो जो स्लाइड करने वाला है अर्थ डेब्रीज या फिर जो रॉक स्लाइड करने वाले नीचे, तो उसका साइज शेप किस चीज पर डिपेंड करता है? उसका साइज शेप डिपेंड करता है, detach mass depend on the nature of discontinuities in the rock. Nature of discontinuities in the rock क्या होती है? जैसे अब ये रॉक है। तो आपने सॉइल प्रोफाइल देखी थी ना, सॉइल प्रोफाइल में जैसे हम देखते हैं क्या कि ऊपर ह्यूमस वगैरह रहेगा, ठीक है, अंदर नीचे जैसे जाओगे सेकेंडरी रॉक्स, फिर पेरेंट रॉक, ये सब कुछ। तो वो जो डिसकंटिन्यूटीज जितनी रहेगी कि एक लेयर रॉक की दूसरी लेयर रॉक की, ठीक है, तो वो डिसकंटिन्यूटीज पे डिपेंड करेगा कि कितना मटेरियल स्लाइड करने वाला। अगर डिसकंटिन्यूटी है ही नहीं पूरा, अ, मतलब वैसे डिसकंटिन्यूटी रहती है, लेकिन अगर डिसकंटिन्यूटी कम है तो क्या होगा, लार्ज मास एक साथ, लार्ज मास जो है वो स्लाइड करेगा तो पूरा का पूरा लार्ज लैंड मास एक साथ स्लाइड करेगा, नहीं तो स्टेबल रहेगा, कम डिसकंटिन्यूटी। और डिसकंटिन्यूटी ज्यादा है तो फटाफट फटाफट स्लाइड होते चले जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, the size and shape of detached mass depends on the nature of discontinuities in the rock, the degree of weathering, weathered material ज्यादा है, टूटा हुआ ज्यादा है, अब कंसोलिडेटेड नहीं है, वो अनकंसोलिडेटेड है, ठीक है, तो वो जल्दी फिसल जाएगा नीचे, ठीक। बड़े बड़े कह सकते हैं मासेस का जो साइज रहने वाला है, शेप रहने वाला, तो बड़ी बड़ी मासेस क्या है वो नीचे स्लाइड ना करते हुए जो वेदर्ड मटेरियल है वो पहले स्लाइड कर जाएगा अगर Weathering ज्यादा हुई रहेगी। And the steepness of slope, और जितना स्टीप रहेगा उतना ज्यादा तेजी से लैंडस्लाइड होगी, उतने ज्यादा अमाउंट में लैंडस्लाइड होगी। अगर स्टीपनेस कम है, थोड़ा ऐसा जो स्लोप है वो कम है, तो उतना लैंडस्लाइड नहीं आएगा, समझ रहे हो ना, वो चीज रहती है। क्लियर हो गया? तो ये मैंने आपको बताया कि हाँ लैंडस्लाइड क्या है। लैंडस्लाइड में जो मासेस नीचे की तरफ स्लाइड करने वाला है, लैंडमास जो नीचे की तरफ स्लाइड करने वाला है, डेब्रीज, रॉक्स, ये जो नीचे स्लाइड करेगी, तो उनका शेप और साइज डिपेंड करता है on the discontinuities in the rock, the degree of weathering and steepness of the slope. Clear? अब अगर हम देखें तो depending on the type of movement of materials several types are identified in this category. तो लैंडस्लाइड जब होती है ना, तो लैंडस्लाइड में depending on the movement of material कि मटेरियल किस तरह से मूव कर रहा है, वही मैं कह रहा हूं ना, लैंडस्लाइड में एक रॉक भी गिरती है और वो रॉक के साथ जो पूरा का पूरा उसका बेडरॉक है कभी-कभी वो भी फिसल जाता है, समझ में आया? तो हम अगर उस हिसाब से देखें तो अलग-अलग तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं, अलग-अलग तरह से हम क्या कर सकते हैं, depending on the movement of the movement of the material, several types are identified in this category. क्या क्या है? पहला है स्लम्प, स्लिपिंग ऑफ स्लम्प क्या होता है? देखो मैं स्लम्प का एक एग्जांपल भी आपको दूंगा, तो थोड़ा विजुअलाइजेशन, Geography की क्लास में बैठते हो ना, विजुअलाइजेशन तेज रखना, क्योंकि हर चीज हम आपको करके नहीं दिखा सकते, यहाँ लैंडस्लाइड कहां से लाएंगे बताओ, ठीक। तो आपको क्या करना होगा, विजुअलाइजेशन स्ट्रांग रखना होगा, ठीक है। स्लम्प क्या होता है? Slipping of one or several units of rock debris with a backward rotation. ये शब्द इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्लम्प, स्लम्प को और डेब्री स्लाइड को इसमें डिफरेंशिएट कैसे करोगे तो वो मैं यहां पे क्लियर कर दूंगा। बैकवर्ड रोटेशन ध्यान रखना, backward rotation with respect to the slope over which the movement takes place, ठीक है। ये डायग्राम देखो आपकी बुक में वाला डायग्राम, आपकी बुक में जो डायग्राम है, ठीक है, वो भी देखना और समझा भी देता हूं। चलो मैं, स्लम्प में क्या होता है, जैसे ये मान लो एक पूरा का पूरा क्या था, स्लोप था, ठीक है, एक पूरा का पूरा स्लोप था। अब क्या होता है कि ग्रेविटी काम कर रही है, उसके बाद में यहाँ लैंडमास जो अनकंसोलिडेटेड है, अर्थक्वेक आ जाता है और ठीक, तो उससे क्या होगा, उससे जैसे आप देखोगे तो एक उससे जैसे देखोगे तो आप पूरा का पूरा एक लैंडमास नीचे की तरफ स्लाइड कर जाता है, लैंडमास नीचे की तरफ स्लाइड कर जाता है। तो ऐसा स्लाइड करता है ना, ये लैंडमास नीचे की तरफ स्लाइड कर गया, तो स्लाइड कर गया वहां तक ठीक है, आगे मटेरियल आगे निकल रहा है, फॉरवर्ड मूवमेंट हो रही है, लेकिन बैकवर्ड रोटेशन हो रहा है। जैसे हम, आपने देखा कभी जो क्रेन वगैरह रहती है, विजुअलाइजेशन स्ट्रांग रखना, एग्जांपल थोड़ा सा ऐसा लगेगा आपको कि वियर्ड सा है, लेकिन विजुअलाइजेशन स्ट्रांग रखना। क्रेन जब चलती है तो देखा है वो जो चेन रहती है उसकी, ठीक है, मतलब टायर की जगह चेन रहता है ना उसमें, तो चेन आगे जाती है लेकिन वो नीचे जो चेन जाती है वो पीछे जाती है, ठीक। इस तरह से आगे वाली चेन मूव करेगी लेकिन एक चेन पीछे, यही वाली चेन ऐसे रोटेट करती रहेगी ना, इस तरह से यहां से आगे आएगी, ऐसे रोटेट करेगी। तो आप क्या देख रहे हो, बैकवर्ड मूवमेंट हो रही है, ठीक है। देखा जाए तो यहां पे जमीन पे बैकवर्ड मूवमेंट हो रही है। तो वैसे ही स्लम्प में क्या होता है, जब लैंडस्लाइड आती है ना, तो जो पूरा डेब्रीज है, जो पूरा रॉक्स है, वो नीचे की तरफ स्लाइड करती है और पीछे बैकवर्ड मूवमेंट, जो नीचे वाला मटेरियल है, ठीक है। अब ये अगर स्लाइड होने से पहले क्या सिनेरियो देखें तो ऐसा था स्लोप, अब ये जब स्लाइड करेगा तो ये वाला मटेरियल पूरा आगे की तरफ मूव करेगा, लेकिन ये नीचे का पीछे बैकवर्ड रोटेशन कर जाएगा। आगे समझ में, तो ऐसा एक छोटा सा आपको टीला देखने को मिल जाएगा ऐसा यहां पे ये, ठीक। ये जो मूवमेंट होता है जिसमें एक बैकवर्ड मूवमेंट चलता है अंडरलाइंग रॉक्स का, वो स्लम्प बनाता है, ठीक है। उस तरह से स्लम्प मूवमेंट हुआ, वो क्लियर हुआ, ठीक। थोड़ा विजुअलाइजेशन स्ट्रांग रखना। फिर अगली चीज क्या है स्लम्प के बाद में, डेब्री स्लाइड। डेब्री स्लाइड देखो यहां पे स्लाइड फॉल, ठीक, यहां पे फिर स्लाइड फॉल। तो स्लाइड और फॉल में डिफरेंस ये हो जाता है, स्लाइड मतलब फिसलना और फॉल मतलब गिरना, इतना पता है आपको। तो यहां पे डेब्री स्लाइड में डेब्रीज जो है अलग अलग रॉक्स के पार्ट देख लो, अलग अलग जो पूरा पूरा का पूरा जो लैंडमास था, वो जो टुकड़े थे वहां पे मिट्टी के चट्टान के, वो जब एक साथ एक साथ सारे के सारे स्लाइड कर जाते तो डेब्री स्लाइड हो जाती है, ठीक। तो रैपिड रोलिंग और sliding of earth debris without backward rotation, ठीक है, पीछे रोटेशन नहीं हो रहा है। जैसे हमने स्लम्प में क्या देखा, मिट्टी पूरी की पूरी फिसल के ढह गई वहां के वहां और पीछे बैकवर्ड रोटेशन हो गया, ठीक। यहां पे डेब्री स्लाइड में क्या हो रहा है कि रैपिड रोलिंग और स्लाइडिंग ऑफ अर्थ डेब्रीज, ठीक है, तो अर्थ की डेब्रीज जो है वो जाएगी जरूर आगे, ठीक है, अर्थ डेब्रीज मूव कर रही है आगे, स्लाइड कर रही है विदाउट बैकवर्ड रोटेशन। तो वो स्लम्प के केस में जो बैकवर्ड रोटेशन बन रहा था वो यहां नहीं बनता है, ठीक है। Backward rotation of mass is known as debris slide, समझना है। तो जैसे यहां पे ये देखो डेब्री स्लाइड में क्या हो रहा है ये, ठीक है, ये डेब्री स्लाइड में पूरा मटेरियल सब एक साथ, पूरे जो डेब्री जितने भी हैं, डेब्री मतलब हिस्से जो है टूटे हुए अर्थ के, वो सब क्या है नीचे एक साथ पूरे आगे फिसलते जा रहे हैं, स्लाइड करते जा रहे हैं, स्लाइड करते जा रहे हैं। अब फॉल में क्या हो जाता है, देखो डेब्रीज फॉल जो है ना, तो वहां पे ये पूरा सब कुछ पहाड़ जो अपने हिसाब से बैठा हुआ शांत, ठीक। अब यहां से ये देख रहे हो, जैसे अब आपको पता नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है, तो यहां से एक पत्थर जो है, एक डेब्री जो है वो नीचे टप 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 नीचे करके नीचे गिर गई, ठीक है, तो वो डेब्रिस फॉल होता है, ठीक है। एक सिंगल डेब्री का गिरना, ठीक है, पूरे के पूरे कह सकते हैं जो पूरा का पूरा स्लोप था उस पर जितने भी टुकड़े थे सब एक साथ ना स्लाइड करते हुए डेब्रीज जैसे जब गिरती है, दो चार डेब्रीज भी गिर जाएगी तो चलेगा, तो ऐसे जब वो वर्टिकल क्लिफ से सीधे एक पत्थर गिरने जैसा हो गया, ठीक है, वो डेब्रीज स्लाइड होती है। तो nearly the free fall of earth debris from a vertical और ओवरहैंगिंग फेस, ठीक है, वर्टिकल और ओवरहैंगिंग फेस से जब इस तरह से डेब्रीज नीचे गिरती है तो ठीक। अब उसी को अगर रॉक पे जब अप्लाई कर दोगे कि जो स्पेसिफिक रॉक्स रखी हुई है, अर्थ है अपनी जगह पे, लेकिन अर्थ के ऊपर जो रॉक्स हैं, जो बड़े-बड़े पत्थर रखे हुए हैं, बड़े-बड़े चट्टाने हैं, वो जब नीचे गिरती है तो वो रॉक स्लाइड हो जाती है, सारी रॉक्स एक साथ जाती है तो रॉक स्लाइड हो जाएगा। Sliding of individual rock masses down bedding, debris में क्या जाएगा, Weathering होने के बाद में जो मटेरियल बचा, रॉक स्लाइड, रॉक स्लाइड में क्या हो जाएगा, जो रॉक्स रखी हुई थी जब वो रॉक्स पत्थर जो थे वो नीचे गुड़कना चालू हो जाते हैं, रोल डाउन कर जाते हैं, ठीक है। तो sliding of individual rock masses, down bedding, joint और fault surface is rock slide, clear. Over steep slopes rock sliding is very fast and destructive. और क्या होता है, जहां पे स्टीप स्लोप है तो अब क्या होता है कि ये रॉक रखी हुई है, मान लो ये स्टीप स्लोप है, यहाँ पे एक रॉक रखी हुई है इस तरह से, क्लियर। लैंडस्लाइड जैसे अगर डेब्री स्लाइड की बात करेंगे तो क्या हो रहा है, डेब्री स्लाइड में ये ऊपर जितनी भी डेब्रीज हैं, ठीक है, वो डेब्रीज सारी नीचे स्लाइड कर जाएंगी। अब रॉक स्लाइड में क्या हो रहा है कि डेब्रीज के साथ में रॉक भी रखी है। अब क्या होता है, स्टीप स्लोप है, अगर मान लो अर्थक्वेक आता है, किसी तरह के ट्रिमर्स डेवलप होते हैं या फिर कोई माइनिंग कर रहा है, तो उससे ये रॉक को अगर एक बार मोमेंटम मिल गया तो वो क्या है, रोल डाउन करते जाएगी नीचे नीचे नीचे, इस तरह से ये जितनी भी इंडिविजुअल रॉक्स हैं ऐसी और भी रॉक्स रखी हैं, तो सारी रॉक्स जब नीचे एक साथ ऐसी स्लाइड कर जाएगी तो रॉक स्लाइड होगा। रॉक फॉल उसका ठीक, मतलब ऐसे समझ लो कि एक अकेली सिंगल इंडिविजुअल रॉक जब गिर रही है सीधे साथ में और दूसरी रॉक्स नहीं ले जा रही है, स्लाइड नहीं कर रही है, तो rock fall is free falling of rock blocks, ठीक है। रॉक ब्लॉक जब क्या होता है ऐसे कि ये स्लोप पे, ठीक है, स्टीप स्लोप बनाओ थोड़ा, एक स्टीप स्लोप पे यहाँ पे एक रॉक रखी थी। अब अचानक से क्या होता है, ये रॉक जो है तो ग्रेविटेशनल पुल इस पे तेज काम, तेज काम कर रहा, मतलब क्या है कि आ, काम करते करते ग्रेविटेशनल पुल जो है इसको अपनी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट करता है, तो ये रॉक ऐसे सीधे टप टप और नीचे, ठीक है, तो वो रॉक फॉल हो जाता है। क्लियर हुआ? तो वन बाउंस में नीचे जमीन पे, तो rock fall is free falling of rock blocks over any steep slope keeping itself away from the slope, ठीक है। तो स्लोप को अपने आप से, मतलब अपने आप को स्लोप से दूर रखते हुए एक दो बाहर, क्लियर। तो इस तरह से जब गिरती है रॉक्स तो वो रॉक फॉल हो जाता है, ठीक। तो मैं क्यों मुस्कुरा रहा हूं, क्योंकि देखो ये बहुत बेसिक सी चीजें हैं, समझ में आना चाहिए, हम फिर भी उसमें इतना टाइम दे रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है, लैंडस्लाइड समझ में आया। लैंडस्लाइड के जैसे अगर हम देखेंगे तो टाइप ऑफ मूवमेंट समझ में आया, टाइप ऑफ मूवमेंट क्या क्या हो गए। अगली चीज क्या है, अगली चीज है कंपैरिजन इंपॉर्टेंट है, जो अभी तक देख रहे हैं इस वीडियो लेक्चर को बढ़िया है, ठीक है, आपने सब्र रखा, क्योंकि ऐसा लगता है ना सर बहुत सिंपल चीज है तो, लेकिन ये समझ लो अच्छे से क्या है। डेब्रीज एवलांचेस, डेब्रीज एंड, ठीक है, एवलांचेस एंड Landslides, मतलब डेब्रीज एवलांचेस भी हो जाएगा, डेब्रीज और एवलांचेस भी अलग हो जाएगा। एवलांचेस क्या होता है कि जब वो आप देखते हो पहाड़ पे क्या होता है, बर्फ एक साथ पूरी फिसल के आ जाती है, ठीक है। तो और डेब्रीज एवलांचेस में क्या होता है, इस तरह से जब पूरी डेब्रीज एक साथ फिसल के जाती है तो डेब्रीज एवलांचेस हो गई। तो debris avalanches and landslide in our country.
अब क्या होता है कि आप देखोगे तो इस तरह के एवलांचेज आना, डेब्रीज के एवलांचेज आना, लैंडस्लाइड आना हमारी कंट्री में कहां होगा, जहां पहाड़ होंगे, क्योंकि स्टीप स्लोप एक प्रायर, मतलब प्रायर कंडीशन बन जाती है। तो अब ये यहाँ पे पहाड़ है, ठीक है, द ग्रेट हिमालयाज। फिर आप देखोगे इधर भी हमारा क्या है, वेस्टर्न घाट है, ठीक है, यहाँ पे जैसे देखोगे तो ईस्टर्न घाट है। अब क्या होता है कि इन एरियाज में आपको लैंडस्लाइड देखने को मिलती है। इन एरियाज में लैंडस्लाइड कैसे को देखने को मिलती है आपको, तो हिमालयाज की अगर हम बात करें तो Himalayas are young fold mountain, सुना है ना, मतलब टेक्टोनिक एक्टिविटी अभी भी चल रही है, तो प्लेट्स टकरा रही है, Eurasian plate, Indo Australian plate, तो वो हिमालयाज की हाइट भी बढ़ रही है, तो अब जब टकराता है, मूवमेंट होती है, तो दिखती बात है लैंडस्लाइड होना कॉमन है यहाँ पे, डेब्रीज एवलांचेज आना कॉमन है यहाँ पे, ठीक है। और साथ ही साथ क्या है, ये सब सेडिमेंट्री रॉक है यहाँ पे, अनकंसोलिडेटेड है, कंसोलिडेटेड नहीं है, मजबूत नहीं है ना, तो यहाँ पे फिसलना, लैंडस्लाइड आना, एक तरह से डेब्रीज का, डेब्रीज स्लाइड आना, ये सारी चीजें क्या है, नॉर्मल है। हिमालयाज का चलो सर समझ में आता है। अब अगर मैं बोलूं कि वेस्टर्न घाट में, ठीक है, वेस्टर्न घाट में भी इस तरह से क्या आ रही है, लैंडस्लाइड आ रही है। और अगर आप वेस्टर्न घाट का कंपोजिशन देखोगे, समझ रहे हो, कंपोजिशन क्या है कि सर ये तो कोई यहां पे टेक्टोनिक मूवमेंट हो नहीं रहा है। हम कहते हैं जैसे कि जो पेनिनसुला इंडिया है, ठीक है, peninsula India is relatively stable, ये स्टेबल है, इसमें ज्यादा मूवमेंट नहीं हो रहा है, टकराव यहां पे हो रहा है, ठीक है, ये स्टेबल है। और, और मतलब यहां पे एक और पॉइंट क्या एड ऑन कर देता है चीजों को कि ये जो लैंडमास है ये कंसोलिडेटेड है, ये अनकंसोलिडेटेड थोड़ी ना है, ये तो क्या है, ये इग्नियस रॉक का पार्ट है, अधिकतर इग्नियस रॉक है यहाँ पे। ये तो स्ट्रक्चर जो है यहाँ के माउंटेन्स का वो कैसा है, वो अपने आप में जुड़ा हुआ है, मजबूत है। फिर यहां पे लैंडस्लाइड क्यों आती है? दिखती बात है, यहां अनकंसोलिडेटेड है, यहां मूवमेंट हुआ तो यहां लैंडस्लाइड आना चाहिए, लेकिन ये तो कंसोलिडेटेड है, मूवमेंट भी नहीं हो रही, फिर यहां पे लैंडस्लाइड क्यों आती है? तो यहां पे लैंडस्लाइड आने का कारण क्या है पता है? यहां पे लैंडस्लाइड आने का कारण यह है कि स्टीप स्लोप जो है, ठीक है, माइनिंग एक्टिविटीज जो है, डिफॉरेस्टेशन जो हो रहा है, तो वो क्या कर रहे हैं, यहां पे Landslides को ट्रिगर कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ नेचुरल फैक्टर्स ही होंगे, ह्यूमन फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं। और उसी के साथ साथ में स्लोप है तो स्लोप पे ग्रेविटी तो हर जगह काम करती है, तो लैंडस्लाइड आपको यहां भी देखने को मिलेंगी, यहां भी देखने को मिलेगी। तमिलनाडु, केरला, कर्नाटक वाला ये जो पूरा रीजन है, ठीक है, यहां पे भी आपको Landslides देखने को मिलेगी वेस्टर्न घाट में। ठीक, क्लियर हुआ? So this was all about landslides. Analyse कर लिया ना इसको। चलो अब देखो क्या है, अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे इरोजन और डिपोजिशन के बारे में, वो अगला डेन्यूडेशनल प्रोसेस हो जाएगा। मैंने आपको क्या-क्या बता दिया, एक बार फिर से रिकॉल करवा देता हूं। मास मूवमेंट समझा दिया और Weathering समझा दिया कि हाँ मास मूवमेंट और Weathering क्या होता है, इनसे कैसे सरफेस पे चेंज आता है। अब अगली चीज जो है वो है इरोजन और डिपोजिशन। इरोजन डिपोजिशन को भी समझना, Weathering से रिलेट करेंगे ताकि जो कंफ्यूजन है ना इन शब्दों में वो क्लियर हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इंपॉर्टेंट चीजें, इंपॉर्टेंट चीजें क्या है कि Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.